योग निद्रा के लिए तैयार हो जाईए शवासन में लेट जाईए शवासन के अवस्था में आपका शरीर सिर से पैर तक एक ही सीध में रहेगा दोनों पैर एक दूसरे से अलग दोनों पैरों के बीच कम से कम एक फुट का अंतर रहे दोनों भुजाएं शरीर के बगल में हथेलिया उपर की और खुली रहेंगी शिर सिधा आखें बंद एक बार अच्छी तरह अपने शरीर के स्थिती को व्यवस्थित कर लीजिए शरीर को विश्राम की अवस्था में ले आएं योग निद्रा का भ्यास शुरू हो जाने के बाद शरीर को किसी तरह हिलाना डुलाना नहीं है आखों को बंद रखेंगे जब तक खोलने को ना कहा जाएं गहरी श्वास लीजिए और अनुभाव कीजिए कि शारिरिक और मानसिक थकान दूर हो रही है श्वास को ले करके छोड़ते समय पूरे शरीर को धीला छोड़ दीजिए गहरी श्वास ले और श्वास छोड़ते समय अनुभाव कीजिए कि शारिरिक और मानसिक थकाने दूर हो रही है पूरा शरीर शिथिल हो रहा है आपका शरीर विश्राम करने जा रहा है जिस प्रकार रात्री में सोने के समय शरीर शिथिल हो जाता है उसी प्रकार अपने शरीर को अभी विश्राम की अवस्था में शिथिलता की अवस्था में लाना है जैसे जैसे योग निद्रा की अभ्यास क्रम में मन अंतर मुखी होता है वैसे वैसे जपकी और नींद भी आती है लेकिन आपको सोना नहीं है पूर्ण तह जागरुख रहना है समय समय पर अपनी सजगता को परखना है यह कहकर मैं सोंगा नहीं मुझे पूरे अभ्यास में जगते रहना है आपको मेरी आवाज को सुनना है और मेरे निर्देशों को मानसिक रूप से क्रियानवित करना है अपनी सजगता को अपनी चेतना को मेरे आवाज के साथ जोड़ देना है और मेरे निर्देशों के अनुसार चलना है निर्देशों का बहुत धिक विशलेशन अथ्वा विचार नहीं करना है केवल आदेश का पालन करना है अन्यथा आप मानसिक रूप से विश्राम नहीं कर पाएंगे अभ्यास के बीच अगर विचार आते हैं तो आने दीजिए लेकिन निर्देशों के प्रती अपनी सजगता को बनाये रखें अपने आपको अपने शरीर को स्थिर रखें अपने आपको पूरी तरह से शान्त और स्थिर बनाईए सारे शरीर को शिथिल करने की भावना कीजिए शारे रिक सजगता और शारे रिक स्थिर्टा अपनी चेतना को सिर से पैर तक घुमाईए और पूरे शरीर का अवलोकन कीजिए पूर्ण स्थिर्टा के साथ पूरे शरीर के प्रती जागरुग बने रहिए पूरे शरीर का ख्याल मानसिक रूप से अपने आपको कहिए मैं सजग हूँ और मैं योग निद्रा का अभ्यास करने जा रहा हूँ मुझे सोना नहीं है मुझे पूरे अभ्यास के दवरान जगते रहना है पूरे शरीर का ख्याल पूरे शरीर को विश्राम की स्थिती में देखिए शरीर में कहीं भी कड़ापन नहीं तनाव नहीं पूर्ण आराम मानस्पेशियों में तनाव नहीं जोडों में तनाव नहीं पूरे शरीर को तनाव रहित बना करके स्थिर्ता का ख्याल कीजिए मन में यह ध्यान रहे कि सोना नहीं है मन में यह ख्याल रहे मैं योग निद्रा का भ्यास कर रहा हूं अब कुछ छणों के लिए अपनी चेतना को बाहर की आवाजों पर केंद्रित कीजिए जो भी आवाज आपको सुनाई पड़ते हैं जो भी ध्वनी सुनाई पड़ती है जो भी शब्द सुनाई पड़ते हैं उनके प्रती सजग रहिए किसी भी आवाज में अपने मन को टिकाना नहीं है केवल आवाजों के प्रती ध्वनी के प्रती सब्दों के प्रती सजग बन करके रहना है आपका मन टेप रिकॉर्डर के माइक्रोफोन की तरह समवेदन शील है अपने सीमा के भीतर सभी आवाजों को जिस प्रकार माइक्रोफोन ग्रहन कर लेता है उसी प्रकार अपनी चेतना के दारे के भीतर जो भी ध्वनी सुनाई पड़ते हैं उनके प्रती सजग बने रहिए किसी भी आवाज में किसी भी ध्वनी में अपने ध्यान को ठिकाईए मत बलकि यह जान लें कि आवाज हो रही है मैं सुन रहा हूँ और फिर दूसरे आवाज की और अपने मन को ले जाईए सभी आवाजों के प्रती सजग बने रहिए अपनी चेतना को शरीर से बाहर पुर्ण रूप से बहर मुखी बनाईए अब श्वास के प्रती सजग बन जाईए समान्य श्वास जो अंदर ले रहे हैं और जो छोड़ रहे हैं समान्य श्वास समान्य श्वास के प्रती पुर्ण सजग बने रहिए श्वास को अंदर आते और बाहर जाते देखते जाईए नासिका छिद्रों में श्वास का अनुभव कीजिए श्वास नासिका छिद्रों में प्रवाहित हो रही है जब श्वास अंदर जाती है तब नासिका छिद्रों में श्वास के तापमान का वायू के तापमान का अनुभव कीजिए जब श्वास छोड़ते हैं तो नासिका छिद्रों में वायू के तापमान का अनुभव कीजिए श्वास के प्रतिपूर्ण सजग बने रहिए कोई भी श्वास बिना आपके जानकारी के ना भीतर जा सकती है ना बाहर आ सकती है श्वास का ख्याल श्वास के प्रतिपूर्ण सजग बने रहे कि मेरा शरीर शिथिल हो रहा है विश्राम की अवस्था में जा रहे है अपने प्रति सजग रहिए निर्देशों के प्रति सजग रहिए अब हम लोग एक संकल्प करेंगे आपको संकल्प करना होगा संकल्प आपके विकास एवं रचनात्मक भाव से प्रेरित हो संकल्प आपके स्वभाव या प्रकृतिक अनुकूल छोटा, सरल और स्पस्ट भाशा में होना चाहिए कोई भी एक संकल्प चुनिए योग निद्रा में किया गया संकल्प निश्चित रूप से फली भूत होता है संकल्प का जैन करके संकल्प को तीन बार मन में ही दुहराईए पुर्ण आत्म विश्वास के साथ अब हम अपनी चेतना को या मन की जागरुकता को क्रमश शरीर के विभिन भागों में घुमाएंगे अगर हम कहें दाए हाथ का अंगोठा तो बंद आखों के सामने काले परदे पर दाहने हाथ के अंगोठे को मानसिक रूप से देखिए मन में दुहराईए दाहने हाथ का अंगोठा और दाहने हाथ के अंगोठे को पूर्ण रूप से धिला छोड़ देजिए इस प्रकार शरीर के विभिन अंगो में हम अपनी चेतना को घुमाएंगे पूरी सजक्ता के साथ दाहने हाथ का ख्याल दाहने हाथ का अंगोठा पहली अंगोली दूसरी अंगोली तीसरी चौथी हथेली कलाई केहुनी कंधा बगल दाएं और की कमर दाएं जांग दाया घुटना पिंदली तखना एड़ी दाया पंजा दाया पैर का अंगोठा पहली अंगोली दूसरी अंगोली तीसरी चौथी शरीर का दाया भाग अब अपनी चेतना को बाएं तरफ लाईएं बाएं हाथ का ख्याल बाएं हाथ का अंगोठा पहली अंगोली दूसरी अंगोली तीसरी अंगोली चौथी अंगोली बाएं हाथेली कलाई केहुनी कंधा बगल बाएं और की कमर बाएं जांग पाया घुटना बाएं पिंडली टकना एडी बाएं पैर का तल्वा पैर का पंजा अंगोठा पहली अंगोली दूसरी अंगोली तीसरी चौथी शरीर का पूरा बाएं भाग अब अपनी चेतना को शरीर के पिछले हिस्से में लाइए दाया नितंब बाया नितंब दाया पुठा बाया पुठा रेड की हद्डी गर्दन शिर का पिछला हिस्सा शिर का शिर्ष भाग ब्रह्मरंद्र अब अपनी चेतना को शरीर के सामने लाइए सिर का उपरे भाग माथा दाई भाव भाव भ्रो मध्य दाई आक बाई आक दाया कान बाया कान दाया गाल बाया गाल नाक दाहिनी नासिका बाई नासिका नासिकाग्र उपर का होट नीचे का होट थुद्डी गला दाई च्छाती बाई च्छाती च्छाती का मध्य भाग नाभी पेट पुरा दाया पैर पुरा दाया पैर पुरा बाया पैर पुरा बाया पैर दोनो पैर एक साथ पूरा दाया हाथ, पूरा बाया हाथ, पूरा पीट, पूरा सामने का भाग, पूरा शरीर एक साथ, पूरा शरीर, पूरा शरीर, पूरा शरीर, पूरा शरीर, आपका सारा शरीर जमीन पर लेता हुआ है, इस लेते हुए शरीर के प्रती अपनी सजकता बनाय रखिये, आपका सारा शरीर जमीन पर लेता हुआ है, मानसिक रूप से पूरे शरीर को ध्यान से देखिए शरीर पूर्ण रूप से शिथिल और स्थिर है केवल शारिरिक अवस्था का ख्याल सोना नहीं सोना नहीं हिलना भी नहीं अब अपने श्वास प्रक्रिया के प्रते जागरुक बन जाईए आप श्वास ले रहे हैं और छोड़ रहे हैं श्वास के लाय को बदलिये नहीं स्वाभाविक श्वसंक्रिया करते जाईए स्वाभाविक श्वसंक्रिया को देखते जाईए श्वास लेने और छोड़ने में अपना कोई प्रयास नहीं होना है केवल श्वास की समान्य प्रक्रिया को मानसिक रूप से देखते जाना है अपनी चेतना को श्वास प्रश्वास की क्रिया पर ही लगाय रखिए अब अपनी चेतना को श्वास की सजगता को अपने उदर छेतर में ले आईए श्वास के साथ नाभी के उदार चड़ाव का भी ख्याल करना है प्रत्येक श्वास के साथ आपका पेट आपके नाभी उपर और नीचे होती है श्वास लेते समय पेट फूलता है श्वास छोड़ते समय पेट संकुचित होता है इस संकुचन तथा प्रसारण की क्रिया को देखते जाईए अपना पूरा ध्यान श्वास और पेट में श्वास के प्रवाव पर केंद्रित रहेगा सोना नहीं पेट के विस्तार और संकुचन को देखते जाईए अब अपनी चेतना को गले में ले आईए स्वास के आवग अमन को देखिए स्वास के आने जाने क्रिया को गले में देखिए स्वास के अब अपने संकल्प को दुहराई अपने संकल्प को मन में दुहराईए वही संकल्प जो आपने योग निद्रा के प्रारंभ में किया था संकल्प बदलना नहीं है पूर्ण जाग रुकता के साथ अपने पुर्व संकल्प को तीन बार मन में दुहराईए संकल्प के समय आपकी भावना भी प्रबल होनी चाहिए संकल्प में पूर्ण विश्वास संकल्प के प्रतेश जग बने रहिए अब अपनी चेतना को बहर मुखी बनाईए बाहर के आवाजों का ख्याल बाहर के वातावरण का ख्याल जो भी आवाज आपको सुनाई पड़ रहे हैं सभी आवाजों को ध्यान से सुनिए अपनी चेतना को धिरे धिरे बहर मुखी बनाईए प्रारंभिक योग निद्रा का अभ्यास समाप्त होता है धिरे धिरे अपने पैरों को हिलाईए हाथों को हिलाईए सिर को हिलाईए अपनी चेतना को शरीर से पुना जोड दीजिए और पूरे शरीर को धिरे धिरे हिलाईए गहरे श्वास अंदर लीजिए और पूरे शरीर को फैलाईए फिर धिरे से आखों को बंद रखते हुए उठ करके बैठ चाहिए